Hello students, welcome to my YouTube channel. आज की डेट है 23 February and 23 February के The Hindu newspaper को हम यहाँ पे एनालाइज कर रहे हैं। आगे बढ़ने उससे पहले आप मुझसे इन तीन मीडियम्स के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। इस लेक्चर की pdf आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी। इसको आप सर्च करेंगे Telegram पे तो आपको आसानी से मिल जाएगा। इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ में आप मुझे अपनी क्वेरीज, अपने डाउट्स रिगार्डिंग UPSC भेज सकते हैं इस मेल आईडी पे, या फिर आप Twitter पे भी मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। देखो 102 डेज बचे हैं सिर्फ UPSC Prelims में, इसीलिए आगे कुछ कहने की ज़रूरत है नहीं, बिल्कुल अच्छे से जुट जाओ इसमें। ऑलराइट, आज के टॉपिक्स देखते हैं। GS 1 में we have nothing for today. GS 2 में इंटरनेशनल रिलेशन में देखेंगे इंडियाज एड टू अफगानिस्तान। तो इंडिया ने आखिरकार अपनी एड भेज दी है अफगानिस्तान में और यहाँ पे इंडिया की हेल्प करेगा वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, तो इसके बारे में भी देखेंगे। पॉलिटी में देखेंगे crackdown on social media, तो सोशल मीडिया के ऊपर क्या क्रैकडाउन हुआ है और यूएपीए से इसका क्या रिलेशन है, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट से क्या रिलेशन है, इसको देखेंगे। गवर्नमेंट स्कीम में देखेंगे आफ्सपा के बारे में, ये एक एक्ट है जो स्पेशली नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में लगाया जा रहा है, लगाया गया है फॉर द सिक्योरिटी पर्पस। तो ये क्या है, इससे रिलेटेड क्या कंट्रोवर्सी है, इसको देखेंगे। PM care scheme for children, तो इसको देखेंगे। सोशल जस्टिस में देखेंगे गंगूबाई काठियावाड़ी के बारे में, इनसे रिलेटेड एक मूवी आ रही है तो इसको लेकर कुछ कंट्रोवर्सीज आई हैं, ये क्या है, इसको देखेंगे। GS 3 में साइंस एंड टेक में Meta artificial intelligence super computer, इसको देखेंगे। GS 4 में we have nothing for today. एक और चीज़ मुझसे कई सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि यहाँ पे NSE जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का स्कैम हुआ है को को-लोकेटिंग से रिलेटेड, उसको हम कब लेंगे, तो उसको हम कल लेंगे क्योंकि यहाँ पे आज ऑलरेडी काफ़ी सारे इश्यूज थे, तो इसको हम कल लेंगे। ओके, आगे बात करते हैं। देखो आज के लिए आपके दो क्वेश्चंस जो हैं Prelims के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में से ये दो क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं जो कि 2021 के हैं, साइंस एंड टेक से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। जो कल क्वेश्चन मैंने पूछे थे उनका जवाब मैं आपको सेशन के एंड में दूंगी। ओके, आगे बात करते हैं पहले आर्टिकल की, panel on AFSPA removal misses 45 day deadline. तो यहाँ पे क्या हुआ था, देखो एक बैकग्राउंड समझाती हूँ। आफ्सपा है क्या? आफ्सपा का फुल फॉर्म है armed forces special powers act, ठीक है, armed forces special powers act. अब नाम जैसा बोल रहा है armed forces special power act, यानी कि जो आर्म्ड फोर्सेस हैं उनको कुछ स्पेशल पावर्स दी जाती हैं। कहाँ कहाँ पे ये लागू होता है? जो भी डिस्टर्ब्ड एरियाज हैं, ठीक है, जो भी सेंसिटिव एरियाज हैं, डिस्टर्ब्ड एरियाज हैं, जहाँ पे इंस्टेबिलिटी ज़्यादा हो सकती है, उन एरियाज में इसको लगाया जाता है। इसकी पूरी डेफिनेशन हम अभी आगे देखेंगे, लेकिन मैं बैकग्राउंड समझा रही हूँ। तो बेसिकली क्या है कि इसमें कुछ ज़्यादा पावर्स दी जाती है आर्म्ड फोर्सेस को कि आप कहीं पर भी किसी को अरेस्ट कर सकते हो, किसी के ऊपर भी गोली चला सकते हो, और ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी जाती है, आर्म्ड फोर्सेस को ये पावर्स दी जाती है। अभी क्या हुआ, कुछ टाइम पहले नागालैंड में नागालैंड के मॉन डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे armed forces special power act का यूज़ करते हुए ही जो एलाइड फोर्सेस हैं उन्होंने यहाँ पे 13 लोगों को मार गिराया और बाद में पता चला कि 13 लोगों में से कोई भी यहाँ पे ना टेररिस्ट था, ना मिलिटेंट था, ना इंसर्जेंट था, ये सब यहाँ के रहने वाले सिविलियंस थे, ठीक है। ये सब यहाँ के रहने वाले सिविलियन, निर्दोष सिविलियन थे। तो इसको लेकर यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ, बहुत ज़्यादा सिविलियन एंगर देखा गया, क्योंकि यहाँ पे बे, बेकसूर लोगों की यहाँ पे जान चली गई बिकॉज ऑफ दिस एक्ट। तो इसको हटाने की बहुत ज़्यादा डिमांड उठने लगी पूरे के पूरे नॉर्थ ईस्ट से, ठीक है। तो यहाँ पे यूनियन होम मिनिस्ट्री ने एक कमेटी बनाई, ठीक है, एक कमेटी बनाई जिसने जिसको काम दिया गया कि आप देखिए कि क्या करना है इसका, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो armed forces armed forces special power act AFSPA है, इसको नागालैंड से हटाना चाहिए कि नहीं हटाना चाहिए, इसको लेकर जो कमेटी बनाई गई उसने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया, उसकी 45 डेज की डेडलाइन जो है वो खत्म हो चुकी है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आफस्पा क्या है इसको समझते हैं। आफस्पा देखो 1958 का एक्ट है, ठीक है, 1958 का एक्ट है। AFSPA confers on members of armed forces special powers to rein in suspects in the areas declared disturbed on account of insurgent activities or similar threats. तो बेसिकली आफस्पा 1958 का एक्ट है, ठीक है। इसमें आर्म्ड फोर्सेस को कुछ स्पेशल पावर्स दी गए हैं डिस्टर्ब्ड एरियाज में, सो दैट यहाँ पे डिस्टर्ब्ड एरियाज में जो भी उनको लगता है सस्पेक्ट है उनको यहाँ पे दूसरे नए थ्रेट्स लाने से रोका जा सके, प्रिवेंट किया जा सके ऐसी एक्टिविटीज से, इंसर्जेंट एक्टिविटीज से, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले इसको मणिपुर में लगाया गया था, 1980 से ये मणिपुर में लगा हुआ है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे इरोम शर्मिला, इरोम शर्मिला एक यहाँ पे एक्टिविस्ट थी जिन्होंने हंगर स्ट्राइक करी थी काफी लंबे समय तक, 2000, ईयर 2000 से ये हंगर स्ट्राइक कर रही थी इरोम शर्मिला, और इनकी मांग ये थी कि आफस्पा को यहाँ से हटाया जाए, मणिपुर से हटाया जाए, ठीक है। अब आफस्पा सिर्फ मणिपुर में नहीं है, नॉर्थ ईस्ट के कई सारे स्टेट्स में लगा हुआ है, जम्मू कश्मीर में भी आफस्पा है लेकिन वो किसी और नाम से है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हमारा काम है आफस्पा को समझना। स्पेशल पावर्स क्या दी जाती हैं, देखो आफस्पा के अंतर्गत किसी भी कमीशन्ड ऑफिसर को, वारंट ऑफिसर को, नॉन कमीशन्ड ऑफिसर को, या फिर कोई भी ऐसा और पर्सन जो इक्विवेलेंट रैंक का हो, उसको कुछ स्पेशल पावर्स दिए गए हैं। First power is that he can fire upon or use force against, against any person acting in contravention to any law for the time being in force in the disturbed areas. तो अगर किसी भी डिस्टर्ब एरिया में पाया जाता है कि कोई पर्सन लॉ के अगेंस्ट काम कर रहा है तो उसके ऊपर फोर्स यूज किया जा सकता है, उसको फायर किया जा सकता है, फायर किया जा सकता है यानी कि गोली चलाई जा सकती है उसके ऊपर, तो ये एक्स्ट्रा पावर मिली। दूसरा, आप किसी को भी सस्पिशियस पीपल को अरेस्ट कर सकते हो बिना वारंट के। तीसरी चीज़ कि यहाँ पे आप किसी भी स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर सकते हो अगर आपको लगता है कि इस घर के अंदर कोई आर्म्स रखे हुए हैं, इस घर के अंदर आर्म्ड फोर्स, ये यहाँ पे ऐसे लोग हैं जिन्होंने लॉ को वायलेट किया है, या इस तरह के कोई भी जो शेल्टर्स हैं उनको आप अटैक करके डिस्ट्रॉय कर सकते हो। इसके अलावा कंडक्ट सर्चेस विदाउट वारंट, तो आप बिना वारंट के किसी के भी घर में घुस के सर्च कर सकते हो एविडेंस के बिना, ठीक है। और एविडेंस कलेक्ट करने के लिए भी आप इस तरह की सर्चेस कर सकते हो।
साथ में AFSPA bars prosecution and proceedings except with the centre's nod against personnel for action committed while exercising powers. तो यहाँ पे जो भी पर्सनल जिनमें इसमें इन्वॉल्व होंगे, जो भी ऑफिसर्स इसमें इन्वॉल्व होंगे आफस्पा की, जिस जिन्होंने भी पावर्स यूज़ की होगी, अगर आपको उनके अगेंस्ट कोई भी प्रोसीडिंग्स चलानी है तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से नॉड लेनी पड़ेगी। इसके अलावा इनके ऊपर आप प्रोसीडिंग्स नहीं चला सकते। ओके, दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे डिस्टर्ब्ड एरिया नाम यूज़ किया है कि डिस्टर्ब्ड एरियाज में ये लगाए जाएंगे। तो ये डिस्टर्ब्ड एरिया है क्या? देखो ये जो एक्ट है 1958 का, इसको 1972 में अमेंड किया गया और यहाँ पे ये जो पावर्स हैं कि किसी भी एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया हम कह सकते हैं, वो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स को दी गई। ठीक है, आज की डेट में जो यूनियन होम मिनिस्ट्री है वो यहाँ पे डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित करती है नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में, और मणिपुर और आसाम में डिस्टर्ब्ड एरिया अगर किसी को घोषित करना है तो वो स्टेट गवर्नमेंट करेगी। तो ये याद रखना कि सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट या सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है नागालैंड और अरुणाचल के केस में, और स्टेट गवर्नमेंट के पास है मणिपुर और आसाम के केस में। त्रिपुरा, त्रिपुरा से ये जो एक्ट है ये हटा दिया गया था, ठीक है, मेघालय से भी ये हटा दिया गया है। एक्ट जो है ये 20 किलोमीटर के एरिया में इंप्लीमेंट किया जा रहा है along the border with Assam. Jammu Kashmir में एक सेपरेट एक्ट है, Jammu Kashmir armed forces special powers act 1990। ठीक है, तो ये याद रखना कि डिस्टर्ब एरिया क्या होता है, आफस्पा के अंतर्गत क्या-क्या पावर्स मिले हुए हैं। अब क्योंकि यहाँ पे नागालैंड में ये कंट्रोवर्सी हुई थी कि 13 सिविलियंस की जान चली गई थी because of this AFSPA act, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ फॉर ह्यूमन राइट्स। यहाँ पे कहा गया कि यहाँ पे ह्यूमन राइट्स का सीधा सीधा वायलेशन हो रहा है, ठीक है, लोगों की जान ली जा रही है फॉर नथिंग, तो यहाँ पे ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है और इसको लेकर काफ़ी प्रोटेस्ट हुआ, सिविलियन प्रोटेस्ट हुआ। इसके बाद जो कमेटी आई है वो जीवन रेड्डी कमेटी आई थी, इन्होंने भी रिकमेंडेशन दिए। इनकी रिकमेंडेशन में एक बहुत इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन ये थी, इन्होंने बोला, अच्छा ये याद रखना कमेटी का नाम किससे रिलेटेड है, तो Jeevan Reddy committee is related to AFSPA, ठीक है, पुरानी कमेटी है ये, ओके। तो अब इसमें याद रखना कि इन्होंने बोला था कि आफस्पा जो एक्ट है इसको हमको रिपील कर देना चाहिए, इसको ख़त्म कर देना चाहिए, और जो भी इस तरह के एक्ट है, ये सब जो चीज़ें हैं, इसको हमको यूएपीए में शामिल कर लेना चाहिए। अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट जो है हमारा 1967 का, इसमें हमको शामिल कर देना चाहिए। तो इसमें अलग से आफस्पा की ज़रूरत हमको है नहीं, तो इन्होंने ये चीज़ कही थी, लेकिन इस रिकमेंडेशन के ऊपर कुछ भी काम हुआ नहीं है, ठीक है। यूएपीए क्या है, आगे आने वाली न्यूज़ में, एक और न्यूज़ में इसका मेंशन है, तो वहां देखेंगे, ओके। तो ये तो हमारी बात हुई आफस्पा की। अब देखो ये दिसंबर 4 2021 की न्यूज़ है कि 13 विलेजर्स जो थे इनकी यहाँ पर डेथ हो गई थी बिकॉज ऑफ आफस्पा। उसके बाद अमित शाह जो हैं हमारे होम मिनिस्टर, वो बोलते हैं कि जो सिविलियंस हैं जो भी कोल माइन से रिटर्न हो रहे थे उनको गलती से ये समझ लिया गया, पैरा कमांडोज जो हैं उन्होंने गलती से कुछ और समझ के ऊपर इनके ऊपर गोलियां चलाना स्टार्ट कर दी। तो कुल मिला के ये जो पूरा इशू है ये यहाँ पे अब आ गया है कि आफस्पा को हटाया जाए या नहीं हटाया जाए, तो इसको हम देखेंगे। अच्छा, ये जो कमेटी है इसको हेड कर रहे हैं विवेक जोशी जी, ठीक है, जो कि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया भी हैं। तो विवेक जोशी कमेटी अभी नई बनी है आफस्पा के लिए, एक तो थी जीवन रेड्डी कमेटी, अब भी बनी है विवेक जोशी कमेटी। ओके, आगे बात करते हैं नेक्स्ट इशू की।
तो देखो scheme for COVID nineteen orphan extended, तो यहाँ पे एक स्कीम आई थी कोविड नाइन्टीन जब आया, इसमें स्पेशली जो सेकंड लेयर आई थी, सेकंड वेव आई थी इसकी, उसके बाद कई सारे लोगों की जान गई। इसमें पता चला कि कई सारे बच्चे जो हैं दे हैव टर्न्ड ऑर्फन, ठीक है, ये ऑर्फन हो गए हैं बिकॉज उनके पेरेंट्स की डेथ हो गई या फिर उनके जो यहाँ पे गार्जियंस थे उनकी डेथ हो गई। तो ऐसे में यहाँ पे अब कोविड को यहाँ पे टैकल करने के लिए, इन ऑर्फन्स की हेल्प करने के लिए, ऑर्फन चिल्ड्रंस की यहाँ पे एक स्कीम लाई गई पीएम केयर्स के अंतर्गत। तो पीएम केयर्स जो प्रधानमंत्री की स्कीम थी, इसके अंतर्गत एक स्कीम लाई गई फॉर द बच्चों, ठीक है, तो बच्चों के लिए अलग से एक स्कीम लाई गई स्पेशली ऑर्फन चिल्ड्रन के लिए, ठीक है। तो इसकी हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं, जो भी बच्चे हैं, children orphan during the pandemic, इनको एक फाइनेंशियल एड पैकेज दिया जाएगा इस स्कीम के अंतर्गत। इसमें देखो क्या होगा कि जो भी एक से अट्ठारह साल का बच्चा है, मतलब जीरो टू एटीन ईयर्स का बच्चा जो भी है, एटीन ईयर्स याद रखना, एटीन ईयर्स तक के बच्चों को ही ये स्कीम का बेनिफिट मिलेगा। इसमें क्या होगा कि जो भी बच्चे हैं उनको केंद्रीय विद्यालय में एनरोल किया जाएगा या फिर प्राइवेट स्कूल में एनरोल किया जाएगा, और इसका इनके जो एजुकेशन है इसका पूरा खर्चा उठाएगी कौन, गवर्नमेंट, ठीक है। ये इलेवन ईयर्स तक की एज के लिए है। इलेवन टू एटीन ईयर्स तक के जब बच्चे हो जाते हैं तो उसमें सैनिक स्कूल या नवोदय स्कूल्स में इनको एनरोल किया जाएगा। इसके अलावा इनको हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगा पाँच लाख रुपए तक का, एक टेन लाख रुपीस तक की इनको जमा राशि मिलेगी जब ये बड़े हो जाएंगे, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री ईयर्स के जब हो जाएंगे तो इनको ये लमसम अमाउंट जो है वो मिल जाएगा। इसके अलावा एक इनको मंथली स्टाइपेंड भी मिलेगा एटीन ईयर्स एज तक के लिए, ठीक है। तो जब तक ये एटीन ईयर्स के होंगे तब तक इनको मंथली स्टाइपेंड मिलेगा, और एटीन ईयर्स के बाद जब ये ट्वेंटी थ्री ईयर्स के हो जाएंगे तो दस लाख का लमसम कॉर्पस इनको मिल जाएगा, ओके। अब देखो न्यूज़ में ये इसीलिए था क्योंकि ये जो पीएम केयर्स स्कीम है फॉर चिल्ड्रन ऑर्फन, तो यहाँ पे इस स्कीम को पहले बोला जा रहा था कि ये लास्ट ईयर थर्टी फर्स्ट दिसंबर two thousand twenty one तक के लिए ही रहेगी, लेकिन इसको एक्सटेंड किया गया है और अभी फरवरी ट्वेंटी एट तक ये रहेगी इन एक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे ये अभी तक भी फरवरी ट्वेंटी एट टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक ये रहेगी, ठीक है। अच्छा, इसमें स्कीम का फायदा उन बच्चों को मिलेगा जिनके यहाँ तो दोनों पेरेंट्स की डेथ हो गई है बिकॉज ऑफ कोविड, या फिर जिनका एक ही पेरेंट था, ठीक है, एक ही पेरेंट थे और उस उनकी भी डेथ हो गई है, या फिर जो लीगल गार्जियन था उनकी डेथ हो गई है। तो लालन पालन करने वाला आखिर कोई नहीं बचा है, तो फिर इस स्कीम का फायदा इनको मिलेगा, ओके। आगे बात करते हैं नेक्स्ट इशू की, गंगूबाई काठियावाड़ी। देखो इनकी एक मूवी आ रही है, आप सभी ने इनका ट्रेलर देखा होगा गंगूबाई काठियावाड़ी का। आलिया भट्ट जो है इसमें एक्ट्रेस है, लीड एक्ट्रेस है। तो यहाँ पे जो गंगूबाई काठियावाड़ी मूवी आ रही है इसके अगेंस्ट काफ़ी कंट्रोवर्सी जनरेट हुई है, क्योंकि यहाँ पे अपोज किया है जो गंगूबाई काठियावाड़ी, रियल गंगूबाई काठियावाड़ी थी, इनके अडॉप्टेड चिल्ड्रन हैं। तो अब हुआ क्या है, देखो गंगूबाई काठियावाड़ी नाम आपको ये पता है कि ये मूवी का नाम है। इनका फुल नेम जो था, ये जो लेडी है इनका फुल नेम था गंगा हरजीवन दास काठियावाड़ी, ठीक है।
गुजरात से थी ये, और ये जानी जाती हैं for one of the Mumbai's well known and influential brothel owners के टाइम नाम से, ठीक है। तो उस टाइम पे जो ब्रॉदल्स हुआ करते थे, जहाँ पे सेक्स वर्कर्स जो थी वो कमर्शियली सेक्स वर्क यहाँ पे परफॉर्म करती थी, उसको हम कहते हैं ब्रॉदल, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक बहुत बड़े ब्रॉदल की ओनर थी यहाँ पे ड्यूरिंग नाइनटीन फिफ्टीज एंड सिक्सटीज। तो इनको यहाँ पे इन्होंने ना सिर्फ ये इस ब्रॉदल की ओनर थी, साथ में ये जो सेक्स वर्कर्स हैं, कमर्शियल सेक्स वर्कर्स, इनके राइट्स के लिए इन्होंने बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी, ठीक है, इनके वेलफेयर के लिए लड़ाई लड़ी। तो अब हमारे लिए इशू यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ये जो सेक्स वर्क है इसका वेलफेयर किस तरह से होता है, इनके क्या राइट्स हैं, और क्या एक अब जो एक डिबेट छिड़ गई है वो ये है कि क्या प्रोस्टिट्यूशन जो है उसको हमको लीगलाइज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो ये भी एक इशू है, ठीक है। और ये इशू इसीलिए इंपॉर्टेंट है मेंस के लिए क्योंकि अभी ये मूवी काफ़ी चर्चा में है, ठीक है। तो अब अपोजिशन जो है, इनके बच्चे जो हैं, गंगूबाई काठियावाड़ी जी के जो बच्चे हैं, अडॉप्टेड चिल्ड्रन हैं, उनका कहना ये है कि यहाँ पे इस मूवी में इनको एज अ प्रोस्टिट्यूट और एज अ माफिया क्वीन दिखाया गया है, ठीक है, ये इनका कहना है। दूसरी चीज़ ये कि ये क्लेम करते हैं कि जब से फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है तब से इनकी फैमिली के जो विमेन मेंबर्स हैं जो कि रेड लाइट एरियाज में रहती हैं, उनको काफ़ी जो ऑब्जेक्शनेबल और अब्यूजिव कमेंट्स देखने पड़ रहे हैं, झेलने पड़ रहे हैं because of this movie and this movie's trailer. तो यहाँ पे उनकी रेप्यूटेशन जो है वो ख़राब हो रही है, तो ये इनका कहना है, इसीलिए इसका अपोज कर रहे हैं। ऑलराइट, अब देखो हमारे लिए जानना ज़रूरी है कि ये जो सेक्स वर्क है इसकी क्या पोजीशन है लीगली। तो यहाँ पे जो सेक्स वर्क है that is not recognised as a legitimate work, तो ये एक लेजिटिमेट वर्क नहीं है इंडिया में, पहली चीज़ याद रखना, it is not legalised right now. जो भी सेक्स वर्कर्स हैं उनको गवर्नमेंट स्कीम्स का फायदा नहीं मिलता है, ठीक है, they can not be the beneficiaries of government schemes, okay. लेकिन फिर कैसे प्रोटेक्शन होता है? तो सबसे पहला प्रोटेक्शन तो आर्टिकल 23 खुद देता है। आर्टिकल 23 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो बोलता है that trafficking in human beings and beggars and other similar forms of forced labour is prohibited. तो हर तरह का फोर्स्ड लेबर, हर तरह की ट्रैफिकिंग यहाँ पे प्रोहिबिट करता है आर्टिकल 23 क्लॉज 1। 23 क्लॉज 2 बोलता है Any contravention to of this provision shall be offence punishable in accordance with the law. तो यहाँ पे अगर इसका वायलेशन होता है तो यहाँ पे उसको पनिशेबल अंडर लॉ माना जाएगा, ठीक है। अब देखो इनका प्रोटेक्शन और कैसे होता है। एक एक्ट है जिसका नाम है इमोरल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट, ठीक है। शुरुआत में जब आया था 1956 में तो इसका नाम था suppression of immoral traffic in women and children act. अभी इसका नाम बदल के इमोरल ट्रैफिक एक्ट कर दिया गया है, ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट कर दिया गया है, ठीक है। तो ये जो लेजिस्लेशन है करंटली गवर्न कर रहा है सेक्स वर्क को इंडिया में, ऑलराइट। तो ये हमने बात कर ली बेसिक बेसिक। अब देखो जो डिबेट है प्रोस्टिट्यूशन को लीगलाइज करने या नहीं करने वाले की, उसकी बात करते हैं। तो कुछ लोग इसके फेवर में हैं, इनके प्रोज ये बताते हैं ये लोग कि अगर ऐसा हो जाता है, अगर prostitution is legalised in India then states will acquire the responsibility to manage the brothel and it can fulfil this obligation by issuing a licence to authorised person. तो अभी क्या होता है, ये जो ब्रॉदल्स हैं इनको अनऑथराइज्ड पीपल कराते हैं, अनऑर्गेनाइज्ड अनऑथराइज्ड पीपल जो हैं वो इनको हैंडल करते हैं, इन ब्रॉदल्स को मैनेज करते हैं। तो यहाँ पे कई सारे इश्यूज आते हैं regarding the rights of the sex workers, इनके ऊपर काफ़ी ह्यूमन राइट्स एक्सप्लॉइटेशन भी होता है इनका, ठीक है, सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन भी होता है। तो यहाँ पे अगर स्टेट के हाथ में ये आ जाता है पावर प्रोस्टिट्यूशन को लीगलाइज करने के बाद कि यहाँ पे जो ब्रॉदल्स हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी तरह से अगर स्टेट के पास आ जाती है तो वो यहाँ पे इनको लाइसेंस दे सकेंगे ऑथराइज पर्सन को। जो फोर्सफुल फोर्सफुल तरीके से जिन विमेन को एम्प्लॉय किया जाता है अंडर प्रोस्टिट्यूशन वो रुक पाएगा, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो पाएगी, ठीक है। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे जो गाइडलाइंस है इनको बनाए जा सकेंगे फॉर द प्रोस्टिट्यूट्स प्रोस्टिट्यूट्स, ठीक है। तो प्रोस्टिट्यूट्स की एज किस से किस एज तक होनी चाहिए, क्योंकि आज कल के टाइम में देखा जाता है कि चाइल्ड ट्रैफिकिंग के थ्रू यहाँ पे प्रोस्टिट्यूट्स में लाया जाता है, चाइल्ड ट्रैफिकिंग के थ्रू बच्चों को प्रोस्टिट्यूशन में लाया जाता है। And this is a very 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 heinous crime. वैसे तो देखो प्रोस्टिट्यूशन में किसी को ज़बरदस्ती खींच के लाना is itself a very heinous crime, लेकिन यहाँ पे जो बच्चों को लाया जाता है तो इनकी एज भी नहीं देखी जाती, ठीक है। तो यहाँ पे एज को लेकर फॉर्मुलेशन कर पाएंगे हम गाइडलाइंस का, किस तरह से यहाँ पे रेम्यूनरेशन होगा, किस तरह से मेडिकल फैसिलिटीज मिलेंगी, इन सभी का फॉर्मुलेशन गवर्नमेंट कर पाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स हैं प्रोस्टिट्यूट्स के वो इंश्योर हो सकेंगे। इसके अलावा जो दूसरे राइट्स हैं इनके, जैसे कि मेडिकल केयर का राइट, एजुकेशन का राइट, इनके बच्चों की एजुकेशन का राइट, एक्सप्लॉइटेशन और रेप के अगेंस्ट जो राइट्स हैं, ये सब भी इनको मिल पाएंगे, इंश्योर हो पाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ पे जो सेक्स रैकेट ऑपरेशंस चलते हैं ये खत्म हो पाएंगे, इनको इरेडिकेट कर सकेंगे हम। जो भी स्ट्रीट प्रोस्टिट्यूशन या हिडन प्रोस्टिट्यूशन चलता है, अब्यूज होता है प्रोस्टिट्यूट्स का, उसको हम रोक पाएंगे, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे एक प्रोटेक्शन हाउस बना पाएगी गवर्नमेंट, जिसमें कि जो प्रोस्टिट्यूट्स जिन्होंने अपना लाइवलीहुड खो दिया है या फिर जो फोर्सफुली जिनको इसमें लाया गया था और अब वो इसको छोड़ना चाहती हैं, वो सभी लोगों को प्रोटेक्शन मिलेगा अंडर दिस प्रोटेक्शन हाउस। इसके साथ इनको बेसिक ट्रेनिंग दे सकती है गवर्नमेंट, इनको बेसिक एजुकेशन दे सकती है, जिससे ये कोई अल्टरनेटिव लाइवलीहुड शुरू कर सकें। अभी आपने देखा होगा कई सारी वेब सीरीज आपने देखी होगी, मूवीज देखी होंगी, तो आपने देखा होगा, बुक्स पढ़ी होंगी, उसमें आपने देखा होगा कि जो प्रोस्टिट्यूट्स हैं they are very much obligated, ठीक है, कि उनके पास अब और कोई ऑप्शन नहीं है, भले ही वो फोर्सफुली आई हो या फिर अपनी मर्जी से आई हो इस फील्ड में, लेकिन एक बार आ गई तो उनके पास अब और कोई ऑप्शन बचता नहीं है, तो they stay in this situation only. अगर उनको अब यहाँ पे अपना लाइवलीहुड चेंज करना है, अगर अब उनको अपना ऑक्यूपेशन चेंज करना है, उनके पास कोई रास्ता नहीं है, तो अगर इसको लीगलाइज कर दिया जाता है तो इसके भी कई सारे बेनिफिट्स हैं, ठीक है। कॉन्स क्या होंगे? देखो कॉन्स ये हैं कि यहाँ पे अगर हम इसको लीगलाइज करते हैं तो इसको मिस इंटरप्रेट किया जा सकता है कि हम इसको प्रमोट कर रहे हैं, इसको प्रोमोलिगेट कर रहे हैं, ठीक है। एक ये गलत नोशन जा सकता है सोसाइटी में। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे इसको ईजी मनी मेकिंग वे माना जा सकता है, ठीक है। जो प्रोस्टिट्यूट्स हैं वो इसको ईजी मनी मेकिंग वे मानकर यहाँ पे प्रोस्टिट्यूशन की प्रैक्टिस को और ज़्यादा बढ़ावा मिल सकता है, ठीक है, जो कि एथिकली मॉरली हमारी सोसाइटी में सही नहीं मानी जाती, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक ज़्यादा पॉसिबिलिटी इसकी भी है कि ये एक रेवेन्यू जनरेटिंग इंडस्ट्री बन जाए, ठीक है। तो गवर्नमेंट के लिए भी ये एक रेवेन्यू जनरेटिंग इंडस्ट्री बन जाए। जैसे जैसे एक मैं आपको एग्जांपल दूं तो जैसे हमारे देश में भी काफ़ी ज़्यादा सरोगेसी का एक इशू हो गया था कि सरोगेसी, कमर्शियल सरोगेसी काफ़ी बढ़ गई थी। तो हमारे जो देश है उसमें सरोगेसी एक अपनी इंडस्ट्री बन गई थी। यहाँ पे क्या होता था कि फॉरेनर्स आते थे, सरोगेसी करवाते थे, पैसा देते थे और जाते थे, ठीक है। कई बार तो अपना बच्चा यहीं छोड़ जाते थे। एक मूवी भी आई थी मिमी नाम से, ठीक है, तो वो इसी पे बेस्ड थी। तो यहाँ पे ये सरोगेसी का एक हब बन गया था इंडिया, ठीक है। तो इससे अगर हमको ये चीज़ इंडिया में भी हो सकती है प्रोस्टिट्यूशन को लेकर, प्रोस्टिट्यूशन अपने आप में एक इंडस्ट्री बन सकती है जो कि सही नहीं होगा, ठीक है। तो ये कुछ कॉन्स भी हैं, अब इनमें बैलेंस हमको करना होगा, ठीक है। तो ये हमने बात कर ली रिगार्डिंग प्रोस्टिट्यूशन, सेक्स वर्क के लीगलाइजेशन और इलीगलाइजेशन की। नेक्स्ट हम बात करते हैं मेटा का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक सुपर कंप्यूटर आ रहा है। तो ये सुपर कंप्यूटर क्या क्या काम करेगा, क्यों आ रहा है, इसकी बात करते हैं। हम देखो थोड़ा जूम करके मैंने दिखाया हुआ है। फेसबुक की पेरेंट कंपनी है मेटा, ठीक है। मेटा जो है ये अपना एक सुपर कंप्यूटर ला रही है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बेस्ड है, ठीक है। अब ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे जो बेस्ड है सुपर कंप्यूटर, इसका नाम है आर एस सी, ठीक है, रिसर्च सुपर कंप्यूटर, ठीक है, रिसर्च सुपर क्लस्टर। तो ये आर एस सी इसका बेसिक नाम है। ये कहा जा रहा है एफ बी और मेटावर्स, मेटा के द्वारा कि ये फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर होगा वर्ल्ड का और 2022 में इसको पूरी तरह से तैयार कर लिया जाएगा, ठीक है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रिसर्च पे बेस्ड होगा और मेटावर्स पे बेस्ड होगा, ठीक है। अब मेटावर्स क्या है, मेटा जो है कंपनी का नाम पड़ा है वो मेटावर्स पे ही पड़ा है, जिसमें एक तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करते हुए ही हम इंटरेक्शन कर सकते हैं अपने दोस्तों से और इन सबसे on a virtual space, okay. अब ये सुपर कंप्यूटर होता क्या है, देखो एक नॉर्मल कंप्यूटर होता है आपका, ठीक है। ये नॉर्मल कंप्यूटर जो है कुछ कुछ वर्क्स, कुछ कुछ टास्क यहाँ पर परफॉर्म करता है। सुपर कंप्यूटर क्या करता है, हाई लेवल प्रोसेसिंग करता है और एक, एक फास्टर रेट पे करता है, ठीक है। तो एक तो रेट फास्टर है और यहाँ पे जो टास्क हैं वो मल्टीपल कॉम्प्लेक्स टास्क एक साथ ही कर सकता है साइमल्टेनियसली। इसको कई सारी मशीन से जोड़ के बनाया जाता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मॉडल पे बनाया जा रहा है। इसमें क्या होगा कि यहाँ पे डाटा, बहुत सारा डाटा स्टोर कर, कर सकते हो आप कम टाइम में, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे कॉम्प्लेक्स ऑपरेशन हो सकेंगे, ये सारी चीज़ें बेसिक बेसिक, ठीक है। हाई स्पीड पे काम करेगा, चिप आर्किटेक्चर पे बेस्ड होगा, ठीक है। इसका जो ये 660 ऑपरेशंस पर साइकिल कर पाएगा और 230 गीगा फ्लॉप एट 350 मेगाहर्ट्ज काम कर पाएगा, तो काफ़ी हाई रेट है इसका, ठीक है। इसके अलावा जो सुपर कंप्यूटर है इसमें मल्टीपल ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट्स लगेंगी, ठीक है। जो ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट्स आपने पता होगा आपको एन एनवीडिया नाम से कई सारे कार्ड्स आते हैं, ग्राफिक कार्ड्स आते हैं, आपने अपने लैपटॉप में भी देखा होगा। तो यहाँ पे ये जो है ग्राफिक कार्ड्स का यूज़ होता है, ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट्स का यूज़ होता है इसमें कंप्यूटर नोट्स के फॉर्म में, और इसको यहाँ पे हाई परफॉर्मेंस नेटवर्क के लिए यूज़ किया जाएगा। अभी सुपर कंप्यूटर का जो मार्केट है क्या ये ग्रो कर रहा है, तो अभी देखो अभी जो सुपर कंप्यूटर का मार्केट है कुछ फ्यू कंपनीज हैं जो सुपर कंप्यूटर्स में अभी डील करती हैं, जैसे कि डेल हो गई, ठीक है, उसके अलावा इंडिया प्राइवेट लिमिटेड हो गई, लेनोवो हो गई, ये कुछ कुछ ही है, एच पी ई हो गई, तो ये कुछ प्लेयर्स ही हैं जो इसमें काम कर रही हैं। तो अभी ये माना जा रहा है कि 9.5 परसेंट का ग्रोथ रेट है, ठीक है, इस सेक्टर में 2022 से 2027 के बीच में आने वाले पाँच सालों में लगभग 9.5 परसेंट से ये इंडस्ट्री ग्रो करने वाली है, ठीक है। और इसमें जैसे जैसे क्लाउड टेक्नोलॉजी हम साथ साथ में मिलाते जा रहे हैं वैसे वैसे ये जो टेक्नोलॉजी है और ज़्यादा बढ़ती जा रही है, ठीक है। अभी जो डिमांड है वो ये है कि डाटा सेंटर्स हम बनाएं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के लिए हमको एंटरप्राइजेस बनाने की ज़रूरत है, इसके लिए हमको गवर्नमेंट के साथ कोलैबोरेट करने की ज़रूरत है और इसको हम एजुकेशनल इंडस्ट्री में भी, एजुकेशनल एंटिटीज़ के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये कि आज के टाइम पे कंप्यूटिंग की नीड्स बहुत बढ़ गई है, ठीक है, नई नई चीज़ें आ रही है इसलिए कंप्यूटिंग की नीड्स बढ़ गई है, क्वांटिटी और कॉम्प्लेक्सिटी जो है डाटा की वो भी बढ़ती जा रही है, इसीलिए हमको ज़रूरत है फास्ट प्रोसेसिंग की। तो डाटा के फास्ट प्रोसेसिंग की ज़रूरत है। इसमें कॉम्प्लेक्स डाटा होता है, वेदर फोरकास्ट का डाटा होता है, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड और कई सारे तरीके का डाटा है, डिसीजेस से रिलेटेड, कोविड से रिलेटेड, कार क्रैश, एक्सीडेंट, सबसे रिलेटेड डाटा है। इन सभी को आप सुपर कंप्यूटर में एक साथ एनालाइज कर सकते हो, ठीक है। अब ये आरएससी क्या है, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला जो रिसर्च सुपर क्लस्टर कंप्यूटर बना रहा है मेटावर्स, इसका क्या मतलब है? तो ये देखो एक पावरफुल सुपर कंप्यूटर रहेगा जो quintillions of operation per second में कवर कर पाएगा। ये जो है टास्क परफॉर्म करेगा कैसे, जैसे कि टास्क जो होते हैं लैंग्वेजेस के बीच के, आइडेंटिफाई करना हार्मफुल कंटेंट को, ये सब चीज़ें जो है ये कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मेन मॉडल ये रहेगा कि थ्री टाइम्स फास्टर वर्क करेगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जो भी ऐसा ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट है मेटा पे, एफबी पे, इन सभी को डिटेक्ट करेगा, ठीक है। बिलियंस ऑफ पैरामीटर्स को एक साथ फिनिश करेगा, ये सारे इसकी चीज़ें हैं। लेकिन इसके कुछ यहाँ पे चैलेंजेस भी हैं, जैसे कि आज की डेट में इसका कई सारी जगहों पर यूज़ ज़रूरी है, ठीक है। अब इसके लिए हमको ट्रेनिंग मॉडल्स चाहिए, ठीक है, ट्रेनिंग मॉडल्स चाहिए जो इसको प्रॉपरली ट्रेन ट्रेन होके कंप्यूटर्स इसको यूज़ कर सके, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रेनिंग मॉडल जो है इसमें सैम्पलिंग रेट हमको ज़्यादा चाहिए रहेगा लॉन्गर वीडियोस के लिए, स्पीच रिकॉग्निशन की ज़रूरत रहेगी हमको, इसके साथ साथ अलग अलग लैंग्वेजेस, अलग अलग डायलेक्ट्स, अलग अलग एक्शंस को यहाँ पे वो समझ पाए सम, और इसको डिसिफर कर पाए, इन सभी चीज़ों की ज़रूरत हमको लगेगी। इसके साथ साथ एक नया पूरा का पूरा नया कंप्यूटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर भी लगेगा। तो यहाँ पे डेप्थ जो है, एक्यूरेसी जो है, स्पीड जो है, इन सभी का इशू है यहाँ पे अभी, ठीक है। तो इन सभी को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा है Meta under this super computer, ठीक है। तो यहाँ पे बेटर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल्स पे बेस्ड रहेगा ये और सीमलेसली एनालाइज करेगा टेक्स्ट को, इमेजेस को, वीडियोस को। और यहाँ पे जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने बोला है कि ये लार्जेस्ट मॉडल बनेगा एडवांस्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फॉर्म में, ठीक है। अब आज की डेट में what is the role of super computers in metaverse? तो देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जो सुपर कंप्यूटर्स हैं ये मेटावर्स की फाउंडेशन बनाएंगे। कैसे? मैंने बताया मेटावर्स क्या है, एक वर्चुअल स्पेस है जहाँ पे आप इंटरेक्शन कर सकते हो, रिच यूजर इंटरेक्शन हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। आप जाके यूट्यूब पे देखना, मेटावर्स की एक वीडियो देखना जिसमें ऐसा होगा कि आप जैसे ये एक वर्चुअल स्पेस है, ठीक है, इसको हमने बना दिया मीटिंग हॉल, ठीक है। तो हर कोई अपने अपने घर पे बैठा है और यहाँ पे हर कोई अपने अपने घर पे बैठ के जूम मीटिंग करता है। जूम मीटिंग में क्या होता है, जूम मीटिंग में आपको ऐसे डब्बे दिखते हैं, ठीक है, ये डब्बे दिखते हैं, हर कोई अपनी अपनी जगह पे बैठा दिखता है। मेटावर्स में क्या होता है, आपको एक ऐसा फीलिंग आती है कि आप लोग एक्चुअल में इस मीटिंग हॉल में बैठे हो एक दूसरे के आसपास और आप यहाँ पे ही अपनी कन्वर्जेशन को कंडक्ट कर रहे हो। तो इसके लिए यहाँ पे सुपर कंप्यूटर काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे जो मेटा है, यहाँ पे ये टेक्नोलॉजीज को बिल्ड करेगा, मेटावर्स की टेक्नोलॉजीज को बिल्ड करेगा जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ड्रिवन होंगी। इसमें कोई भी ऐसा चीज़ आती है जो कि ऑब्जेक्शनेबल है उसको हटाया जाएगा using this super computer. Okay, और भी कई सारी चीज़ें होंगी जो अभी धीरे धीरे खुलेंगी जैसे जैसे ये कंप्यूटर बिल्ड होगा, सुपर कंप्यूटर। ओके, तो आई होप आपको ये समझ में आया हो। आगे बात करते हैं। India sends first batch of aid aid to Afghanistan. तो अफगानिस्तान में इंडिया की पहली बैच गई है एड की, हेल्प की। तो इंडिया ने यहाँ पे कई सारे टन में वीट भेजी है, ठीक है, वीट भेजी है कहाँ पे, अफगानिस्तान में। तो अफगानिस्तान में जब से तालिबान आया है तब से यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम्स चल रही है, इकोनॉमिक क्रंच चल रहा है, लोगों के आ, लोग जो हैं भुखमरी से मर रहे हैं, स्टार्व करके मर रहे हैं, न्यूट्रिशन की काफ़ी कमी है, फूड सिक्योरिटी की कमी है, बहुत सारे इश्यूज हैं। तो ऐसे में जो अफगानिस्तान है वो गया किसके पास, यूएन के पास कि हमारी हेल्प कर दो, ठीक है। यूएन ने इनको बोला कि ठीक है हम आपकी ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस करेंगे। इसी के लिए इंडिया यहाँ पे अब अफगानिस्तान की हेल्प कर रहा है। फिफ्टी ट्रक्स यहाँ पे भेजे थे इंडिया ने, लगभग ढाई हज़ार टन वाले वीट के जो ट्रक्स हैं वो गए हैं यहाँ पे, पाकिस्तान से होते हुए अफगानिस्तान पहुंचेंगे, इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट को क्रॉस करते हुए, ठीक है। तो ये पूरे ट्रक्स जो हैं ये पहुंचेंगे वहाँ पे और यहाँ पे जलालाबाद में वर्ल्ड फूड प्रोग्राम तक ये पहुंचेंगे, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के ऑफिस तक पहुंचेंगे और यहाँ से वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है, जो कि यूएन की ही एक बॉडी है, वो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करेगा अफगानिस्तान में इस पूरी एड को, ठीक है। तो ये इशू था, ये न्यूज़ थी। अब देखो यहाँ पे वर्ल्ड फूड प्रोग्राम होता क्या है। World food programme basically UN का ही एक डिवीजन है, ठीक है, यूएन का ही डिवीजन है, यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशंस का ही एक डिवीजन है जो फूड एड प्रोवाइड करता है उन लोगों को जो फूड नहीं, जिनको एक्सेस नहीं मिल पा रहा है, जिनके पास अवेलेबिलिटी नहीं है फूड की, उन एरियाज में फूड प्रोवाइड करता है उन लोगों को, उनकी फैमिलीज को। तो लार्जेस्ट ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन है वर्ल्ड की, ठीक है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन है। 1961 में ये बनी थी, यूएन के अंतर्गत ही, रोम में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। आज की डेट में 80 कंट्रीज में लगभग 86 मिलियन पीपल को ये फूड प्रोवाइड कर रही है। तो काफ़ी बढ़िया काम कर रही है। और एक चीज़ याद रखना, इस बढ़िया काम करते हुए ही यहाँ पे इस ऑर्गेनाइजेशन को, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को नोबेल पीस प्राइज भी मिला था 2020 में, ठीक है, for its very significant efforts towards catering and addressing hunger. Okay, तो आगे बात करते हैं।
नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है, आज का एडिटोरियल है, Biden is risking his Indo Pacific strategy. तो बाइडन जो कि, जो बाइडन की बात कर रहे हैं यहाँ पे यूएस के प्रेसिडेंट की, ये कह रहे हैं कि इस ऑथर जो यहाँ पे ऑथर हैं ब्रह्म चेलानी जी, काफ़ी फेमस ऑथर हैं, ठीक है, इनके आर्टिकल्स काफ़ी न्यूज़ में रहते हैं। तो इन्होंने ये कहा है कि इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी, अभी कुछ टाइम पहले ही यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट रिलीज हुआ था जो यूएस ने रिलीज किया regarding its Indo Pacific strategy, कि किस तरह से यूएस जो है इसकी क्या रोल रहेगा इंडो पैसिफिक रीजन में, किस तरह से ये फ्री एंड ओपन बनाएगा इसको, किस तरह से चाइना को काउंटर किया जाएगा इसमें, ये सब चीज़ें इसमें थी, ठीक है। लेकिन सेम डे पे, जिस दिन पे ये स्ट्रेटजी सामने आई, डॉक्यूमेंट सामने आया, सेम डे पे यूएस ने ये कहा कि हमको लग रहा है कि रशिया यूक्रेन के ऊपर अटैक कर देगा। तो यहाँ पे यहाँ पे ऑथर का कहना है कि जो बाइडन जी हैं, इनका जो पहले फोकस था इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी पे, जो कि आज की डेट में चाइना इनका मेन प्रपोनेंट है, चाइना इनका मेन अपोनेंट है, I am sorry, China जो है इनका मेन अपोनेंट है, उसकी तरफ ध्यान देते हुए इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी बनाई गई थी, ठीक है, कि इसको काउंटर करेंगे, इसको एड्रेस करेंगे, यहाँ पे ये इशू था, ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान था। लेकिन अब जो है वो ध्यान बढ़ गया है और यूएस का अब ध्यान रशिया की तरफ ज्यादा हो गया है, जो कि यूएस के लिए घातक हो सकता है, इसमें ये कह रहे हैं। तो क्या है आर्टिकल पूरा, इसको समझते हैं, थोड़ा सा ब्रॉड कर दिया मैंने, जूम कर दिया। अब देखो इसमें बोला क्या गया है कि अमेरिका जो है अभी उसके ऊपर ग्लोबल प्रेशर चल रहे हैं, कुछ ग्लोबल प्रेशर हैं, जिसमें से एक सबसे बड़ा प्रेशर जो था वो था चाइना, क्योंकि चाइना इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, स्ट्रेटेजिकली अब इम्पोर्टेंट हो रहा है। और पहले जिस तरह से दो पोल्स हुआ करते थे यूएस और रशिया, अब यहाँ पे रशिया की लोकेशन जो है, रशिया की पोजीशन जो है वो चाइना धीरे धीरे अक्वायर कर रहा था, ठीक है। तो आज की डेट में अगर आप देखोगे यूएस का जो मेन अपोनेंट है वो चाइना है, तो इसको काउंटर करने के लिए यूएस लाया था इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी, ओके, जो ओबामा के टाइम से चली आ रही है, ठीक है। तो ओबामा जब प्रेसिडेंट थे यहाँ के, तब से चली आ रही है इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी। अभी क्या हुआ, यहाँ पे यहाँ पे यूक्रेन और रशिया का इशू चल रहा है, तो रशिया जो कि पहले अपोनेंट हुआ करता था, अब वो भी यहाँ पे फोरफ्रंट में आ रहा है और कहीं ना कहीं यूएस को डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश है। और यहाँ पे यूएस हो सकता है कि यू, ये यूक्रेन वाले इशू में फंस जाए और हो सकता है कि जो बाइडन है, जो जो बाइडन है, उनका पूरा का पूरा टेन्योर इसी पूरी चीज़ में चले जाए, यूक्रेन रशिया कॉन्फ्लिक्ट में ही चला जाए और वो इंडो पैसिफिक के लिए कुछ भी ना कर पाए, ठीक है। तो अभी क्या है, third successive successive US president है जो यहाँ पे इंडो पैसिफिक के लिए काम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अमेरिका का जो प्राइमरी स्ट्रेटेजिक फोकस है वो इंडो पैसिफिक पे है, ठीक है, जो ओबामा का टाइम से शुरू हुआ, अब बाइडन तक है, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखा जा रहा है कि इससे डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं बाइडन, ओके। अब यहाँ पे जो इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी डॉक्यूमेंट है, ये पहले इन्होंने यहाँ पे एशिया पैसिफिक की पहले बात होती थी जब ओबामा थे, ठीक है, एशिया पैसिफिक की बात होती थी। इंडो पैसिफिक की नाम चेंज किया गया और इंडो पैसिफिक को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जब ट्रंप आए, ठीक है, जब ट्रंप प्रेसिडेंट थे तब इनको ज़्यादा यहाँ पे इंडो पैसिफिक रीजन को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिली। और यहाँ पे ट्रंप एक कंसेप्ट लेकर आए free and open Indo Pacific का, ठीक है, free and open Indo Pacific का ये कंसेप्ट लेकर आए, जो कि जापान के प्राइम मिनिस्टर ने भी सेम कंसेप्ट दिया था। जापान के जो प्राइम मिनिस्टर थे शिंजो आबे जी, उन्होंने भी सेम कंसेप्ट दिया था, यही कंसेप्ट पूरा ट्रंप भी लेकर आया। तो ट्रंप का फोकस इस पे था, ठीक है, free and open Indo Pacific पे।
लेकिन बाइडन का ये देखा जा रहा है कि बाइडन ने शुरुआत तो इससे करी थी, लेकिन अभी धीरे धीरे वो डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं। शुरुआत में उन्होंने बोला था कि क्वाड को हम यूज़ करेंगे काउंटर करने के लिए चाइना को और इंडो पैसिफिक पे अपनी हेजिमनी मेंटेन करने के लिए, इंडो पैसिफिक में अपना इन्फ्लुएंस मेंटेन करने के लिए, वर्ल्ड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, ये सब चीज़ें उन्होंने कही थी। लेकिन देखा जा रहा है कि क्वाड जो पहले जियो पॉलिटिक्स में यूज होती थी, चाइना को काउंटर करने की कोशिश करती थी, ये सब कोशिशें करती थी, ठीक है, इंडो पैसिफिक को कहीं ना कहीं सिक्योर करने की। अभी देखा जा रहा है कि क्वाड धीरे धीरे जियो इकोनॉमिक्स की तरफ ज़्यादा बढ़ रही है, ठीक है, जियो इकोनॉमिक्स की तरफ, जैसे कि ग्लोबल हेल्थ की बात करें, क्लाइमेट चेंज की बात करें, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज की बात करें, कोऑपरेशन की बात कर रहे हैं, ये सब बातें हम कर रहे हैं। तो यहाँ पे चाइना को काउंटर करना और इंडो पैसिफिक में इन्फ्लुएंस जमा के रखना, इंडो पैसिफिक को फ्री एंड ओपन करवाना, इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं क्वाड वाले, ठीक है, और that is being happening under Biden's presidency, ये कह रहे हैं ऑथर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बेसिकली ऑथर यहाँ पे बताना चाह रहे हैं कि जो चाइना की स्ट्रैटेजी थी, ठीक है, कि चाइना की स्ट्रैटेजी थी कि हम यूएस को काउंटर कर लें, कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि धीरे धीरे वो सफल हो रहा है, क्योंकि यूएस जो है चाइना के ऊपर उस उतना ध्यान नहीं दे रहा जितना उसको देना चाहिए। तो यहाँ पे हम सभी को पता है कि यहाँ पे चाइना जो है वर्ल्ड की मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पावर बनने की कोशिश में लगा हुआ है, और यहाँ पे क्वाड जैसी ऑर्गेनाइजेशन, इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी जैसी जो चीज़ें हैं वो बनाई गई थी इसी को काउंटर करने के लिए, लेकिन ऐसा होते हुए दिख नहीं रहा, ठीक है। अब दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे एक शिफ्ट देखा जाता है, जैसे कि जो यूएस की पॉलिसी है रशिया को लेकर अलग है और चाइना को लेकर अलग है। कैसे? यहाँ पे एग्जांपल दिए गए हैं। रशिया को, रशिया ने जब यूक्रेन के ऊपर अटैक किया या यूक्रेन के आसपास सेना लगा दी अपनी, तो रशिया को कहा कि यूक्रेन ने कहा, यूएस ने कहा कि आप यहाँ पे अग्रेसर हो, ठीक है, अग्रेसर की तरह आप एक एक्ट कर रहे हो। लेकिन जब चाइना ने सेम चीज़ की थी इंडिया के आसपास, लद्दाख के आसपास इतना ट्रूप्स अपने लगा दिए थे, तब यहाँ पे न्यूट्रल लैंग्वेज यूज़ करी थी यूएस ने। बोला था कि यहाँ पे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, जो कि जिसमें चाइना और इंडिया इन्वॉल्व है। तो यहाँ पे काफ़ी न्यूट्रल लैंग्वेज यूज़ की गई थी, किसके द्वारा? यूएस के द्वारा फॉर चाइना, ठीक है। तो एक डिफरेंस यहाँ पे देखा हमने। दूसरा डिफरेंस हम देख रहे हैं कि अभी जब यूक्रेन के ऊपर रशिया ने अटैक किया तो यहाँ पे रशिया को एक किलर कहा जा रहा है। यूएस ने बोला कि आप एक किलर हो जो कि अपने ट्रूप्स को लेकर आ गए हो यूक्रेन में और ज़बरदस्ती उनकी टेरिटरी में घुस रहे हो। लेकिन जब चाइना ने सेम चीज़ की थी हिमालयाज के टाइम पे, जब लद्दाख के सामने, लद्दाख में अपनी टेरिटरी में, हमारी टेरिटरी में ये घुसा ले आया था, तब अमेरिका ने इसके अगेंस्ट एक भी चीज़ नहीं बोली थी। जबकि ये तो इंडिया के अगेंस्ट हो रहा था, जो कि इंडिया का, जो कि अमेरिका का एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। यूक्रेन कोई स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी नहीं है यूएस का, लेकिन क्योंकि इंडिया स्ट्रेटेजिक पार्टनर है तो बोलना चाहिए था चाइना के अगेंस्ट, लेकिन नहीं बोला, उन्होंने बोला है अब रशिया के अगेंस्ट। तो देखा जा रहा है कि पुरानी दुश्मनी अब निकल कर आ रही है, जिसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है, ये कह रहे हैं ऑथर। उसके अलावा यहाँ पे देखो एक मिलिट्री रिसोर्सेज भी यहाँ पे पोर कर दिए यूरोप में अपने यूएस ने, इसके रशिया के सामने खड़ा हो गया खुद से आगे, ठीक है। तो यहाँ पे अब जो पूरा इशू है, पूरा का पूरा जो फोकस है, अब वो नेटो वर्सेस रशिया पे आ गया है, यूएस वर्सेस रशिया पे आ गया है, और जो पहले हुआ करता था चाइना वर्सेस यूएस पे, ठीक है। तो अब ये जो यूएस जो ओवर स्ट्रेटेजिकली यहाँ पे घुसता जा रहा है, ओवर स्ट्रेच कर रहा है, यहाँ पे हो सकता है कि यूरोपियन सिक्योरिटी में ही ये फंस के रह जाए जो बाइडन का पूरा टेन्योर, और ये दूसरी जगह पे कोई फोकस ना कर पाए, ठीक है। तो economically, strategically, geo Indo Pacific जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पे ग्लोबल सेंटर ऑफ ग्रेविटी अब कुछ और होता जा रहा है। तो यहाँ पे एक चीज़ समझनी चाहिए यहाँ पे यूएस को, ये कहते हैं ऑथर कि यहाँ पे अभी भी नेटो को प्रायोरिटाइज करो, लेकिन यूरोपियन सिक्योरिटी में इतने मत घुसो कि तुम अपने दूसरे इंटरेस्ट ना देख पाओ, ठीक है। क्योंकि आज की डेट में जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट इन्वॉल्व है यूएस के वो है नॉर्थ अफ्रीका और एशिया में, ठीक है। तो एशिया और अफ्रीकन रीजन यहाँ पे फोकस में होने चाहिए। तो यहाँ पे फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स को रीडिफाइन करने की ज़रूरत है और अमेरिका को अपने स्ट्रेटेजिक ओवररीच को रोकते हुए वहाँ पे काम करने की ज़रूरत है जहाँ पे इनका ज़्यादा इफेक्टिव रोल हो सकता है, ठीक है। तो समझ गए, ये पूरा आर्टिकल था। आगे बात करते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल की, centre cracks down on Punjab politics TV. तो देखो बेसिकली क्या हुआ है, पंजाब में पंजाब पॉलिटिक्स टीवी एक चलती है, ठीक है। ये पंजाब पॉलिटिक्स टीवी को ये कहा गया है, यहाँ पे इसको ब्लॉक कर दिया गया है, इसकी सारी ऐप्स, इसकी सारी वेबसाइट, इसके सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स को यहाँ पे ब्लॉक कर दिया है ministry of information and broadcasting ने, ये कहते हुए कि जो पंजाब पॉलिटिक्स टीवी है ये एसएफजे यानी कि Sikh for justice, Sikh for justice organisation से जुड़ी हुई है, ठीक है। ये जो सिख फॉर जस्टिस ऑर्गेनाइजेशन है इसको एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दिया गया है और इसके जो लीडर हैं गुरपतवंत सिंह पन्नुन, ये जो है इनको भी यहाँ पे एक टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया गया है अंडर यूएपीए एक्ट, ठीक है। यूएपीए एक्ट के अंतर्गत इनको ये टैग अभी दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो पंजाब पॉलिटिक्स टीवी है ये बेसिकली कर क्या रही है और क्यों इसको बैन किया गया। पहली चीज़ तो बोला गया कि ये एसएफजे से रिलेटेड है जो कि खुद एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। दूसरी चीज़, ये अटेम्प्ट कर रही है ऑनलाइन मीडिया, मीडिया के थ्रू पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब करने की। अभी पंजाब में इलेक्शन है और ये यहाँ पे पंजाब के यूथ को काफ़ी भड़का रही है वायलेंस के लिए, वायलेंस के लिए इनको भड़काया जा रहा है और ये जो है एसएफजे के बिहाफ पे ये काम कर रही है, ठीक है। ये इस तरह के, अ, कंटेंट को फैला रही है जो कि कम्युनल डिसहार्मनी पैदा कर सकते हैं, सेपरेटिज्म पैदा कर सकते हैं और इंडिया की यूनिटी, इंटीग्रिटी, सॉवरेनिटी के अगेंस्ट काम कर सकते हैं। इसीलिए पब्लिक ऑर्डर के, अ, नाम पे, पब्लिक ऑर्डर को देखते हुए इसको यहाँ पे ब्लॉक किया गया है, इसके सारे अकाउंट, सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स को ब्लॉक किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे government of India is turning to be vigilant and committed to secure the overall information environment, ये चीज़ यहाँ पे कही गई है, ठीक है। अब हमारे लिए जानना जरूरी है कि ये यूएपीए क्या है और इसमें क्या एक जैसे यहाँ पे बोला गया कि एक जो लीडर है इसके पन्नून, उनको भी यहाँ पे टेररिस्ट का दर्जा दे दिया गया है। तो क्या इंडिविजुअल को भी टेररिस्ट का दर्जा मिल सकता है कि सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन को मिल सकता है, ये सब देखना जरूरी है, ठीक है। तो देखो यूएपीए की बात करते हैं, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, ठीक है, 1967 का एक्ट है। ये लॉ एम करता है at effective prevention of unlawful activities association in India. तो इंडिया में जितने भी अनलॉफुल एक्टिविटीज हो रही हैं, एसोसिएशन हो रहे हैं, उनको रोकने का, उनके इफेक्टिवली प्रिवेंट करने का काम करता है ये एक्ट, ठीक है। इसमें जो एब्सोल्यूट पावर है, एब्सोल्यूट पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को दी गई है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट जो है यहाँ पे काम करेगी और एब्सोल्यूट पावर के तौर पे किस तरह से यहाँ पे पावर दी गई है कि यहाँ पे अपने डिस्क्रिशन के बेसिस पे ये डिक्लेयर करेगी कि कौन सी चीज़ अनलॉफुल है और कौन सी नहीं है। तो कौन सी एक्टिविटी अनलॉफुल है ये डिसाइड करेगी central government based upon its own discretion, और इसको ऑफिशियल गैजेट में पब्लिश करा दिया जाएगा। उसके बाद फिर जो भी इस अनलॉफुल एक्टिविटी को करेगा उसको पीनलाइज किया जाएगा। यहाँ पे जो पेनल्टी है वो डेथ पेनल्टी तक जा सकती है, लाइफ इंप्रिजनमेंट तक भी जा सकती है। तो हाईएस्ट पनिशमेंट जो है काफी स्ट्रिंजेंट है, डेथ पेनल्टी, और हाईएस्ट है लाइफ इंप्रिजनमेंट, ठीक है। इसके अलावा देखो यहाँ पे इंडियंस और फॉरेन नेशनल्स दोनों को इसके अंतर्गत चार्ज किया जा सकता है। यहाँ पे जो भी ऑफेंडर है वो चाहे इंडिया में क्राइम करे या फिर फॉरेन लैंड में क्राइम करे, दोनों के अंतर्गत इसको चार्ज किया जा सकता है। इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जो है वो यहाँ पे फाइल करेगी चार्जशीट को मैक्सिमम 180 डेज के अंदर अंदर, और यहाँ पे इस ड्यूरेशन को थोड़ा टाइम बढ़ाया भी जा सकता है अगर कोर्ट की परमिशन मिलती है तो, ठीक है। इसके अलावा कुछ अमेंडमेंट्स आए 2019 में, इससे रिगार्डिंग यूएपीए के जो 2019 में अमेंडमेंट आए थे, इससे रिगार्डिंग यूपीएससी मेंस में उस दिन उस टाइम पे क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो 2019-20 में ही इससे रिगार्डिंग एक क्वेश्चन आया था मेंस में। तो देखो यहाँ पे अमेंडमेंट क्या गए, तो पहला अमेंडमेंट ये आया कि पहले क्या होता था, सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दिया जाता था, अब किसी इंडिविजुअल को भी टेररिस्ट डेजिग्नेट किया जा सकता है। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे जो डायरेक्टर जनरल होंगे नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के, वो यहाँ पे अप्रूवल देंगे फॉर द सीजर और अटैचमेंट ऑफ द प्रॉपर्टी। तो अगर कोई भी केस इन्वेस्टिगेट होता है तो उसमें अगर लगता है कि इसकी प्रॉपर्टी अटैच कर लेनी चाहिए या फिर इसकी प्रॉपर्टी के ऊपर सीज कर देना चाहिए हमको, तो नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के डायरेक्टर जनरल इसके लिए अप्रूवल दे सकते हैं। दूसरी चीज़ ये जो है नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के ही ऑफिसर्स को, जो कि इंस्पेक्टर रैंक से अबव हो, उन्हीं को यहाँ पे एम्पावर करता है कि आप यहाँ पे टेररिज्म के केस को इन्वेस्टिगेट करो। पहले क्या होता था, पहले ये पावर स्टेट पुलिस के पास होती थी, ठीक है। पुलिस जो है वो स्टेट का सब्जेक्ट है और यहाँ पे डीएसपी एसीपी जो हुआ करते थे, इस रैंक के ऊपर जो भी ऑफिसर है वो यहाँ पे टेररिस्ट जो भी एक्ट हुए हैं उसको इन्वेस्टिगेट कर सकता था, और ये आता था स्टेट के अंतर्गत, तो स्टेट की यहाँ पे ज़्यादा चलती थी। अभी यहाँ पे ये पावर स्टेट से लेके नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को दे दी गई है और ये कहा गया है कि नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के जो इंस्पेक्टर रैंक के ऑफिशियल हैं उनसे ऊपर जो ऑफिशियल हैं वो यहाँ पे इसके लिए इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। तो एक फेडरलिज्म का भी इशू है कि फेडरलिज्म को यहाँ पे कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि काउंटर हो रहा है, ओके। तो ये था हमारा यूएपीए पूरा एक्ट।
आगे बात करते हैं। देखो आज के आपके दो क्वेश्चन ये हैं, व्हाट इज ब्लू कार्बन, अच्छा नहीं ये तो कल के क्वेश्चन है, सॉरी। ये पहला क्वेश्चन था ब्लू कार्बन, और blue carbon, what is blue carbon, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा A, carbon captured by ocean and coastal ecosystem. तो कार्बन जो इकोसिस्टम जो है, कोस्टल इकोसिस्टम, जैसे कि जो मैंग्रोव्स आते हैं, सी ग्रासेस आती हैं, वो जो है, वो जो इकोसिस्टम है, वो जो कार्बन को कैप्चर करके रखता है उसको हम कहते हैं ब्लू कार्बन। ओके, दूसरी चीज है, in nature which of the following are most likely to be found surviving on the surface without a soil. तो देखो ये एनवायरनमेंट का क्वेश्चन था, इसमें बोला गया है कि कौन से, इनमें से कौन से जो ऑर्गेनिज्म है वो बिना सॉइल के सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है, किसी सरफेस पे। तो इसका आंसर होगा टू एंड थ्री, ठीक है, लीचन एंड मोसिस, क्योंकि फर्न्स जो है ना ये जनरली आपको रॉक्स पे मिलेंगे, ठीक है, सॉइल पे मिलेंगे, इन सब रीजन में मिलेंगे आपको ये, ठीक है। तो यहाँ पे सॉइल के साथ तो हो ही रहे, रॉक भी है यहाँ पे, रॉक पे भी सॉइल्स बनते हैं, ठीक है, सॉइल डिग्रेड होकर रॉक पे ही बनते हैं। उसके अलावा मशरूम आप देखोगे कि ये लैंड पे ही बनता है, सॉइल में बनता है। तो यहाँ पे मेजरली लीचन एंड मोसिस जो है they are, they would be the answer, क्योंकि ये किसी भी सबस्ट्रेट पे उग सकते हैं। सबस्ट्रेट का मतलब क्या है कि किसी भी सरफेस पे उगाए जा सकते हैं, एयर ये वाटर पे उगाए जा सकते हैं, किसी और सरफेस पे भी उगाए जा सकते हैं, तो किसी भी होस्ट पे इसको उगाया जा सकता है, इसलिए two and three would be the answer. Alright, so that was all for today. Thank you for watching, have a very good day.